Welcome to the BS online study. दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में सामाजिक अध्ययन डीएलएड प्रथम सेमेस्टर के बहुविकल्पी प्रश्नों को पढ़ेंगे। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करके बताएं कि आप लोगों को वीडियो कैसी लगी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमें सपोर्ट करें। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि आज का पहला प्रश्न है दोस्तों, वर्षा ऋतु है। ऑप्शन अ पंद्रह जून से पंद्रह सितंबर तक, ऑप्शन ब पंद्रह जून से सत्रह जून तक, ऑप्शन स अ तथा ब दोनों और ऑप्शन द इनमें से कोई नहीं। तो प्यारे दोस्तों, जो इसका राइट आंसर है वह है ऑप्शन अ पंद्रह जून से पंद्रह सितंबर तक। तो जो वर्षा ऋतु है वह कब से कब होती है? तो दोस्तों पंद्रह जून से पंद्रह सितंबर तक वर्षा ऋतु होती है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, सबसे प्राचीन पुराण है। ऑप्शन अ मत्स्य पुराण, ब विष्णु पुराण, ऑप्शन स नारद पुराण, ऑप्शन द इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वह है दोस्तों ऑप्शन अ मत्स्य पुराण। तो सबसे प्राचीन पुराण कौन सा हो गया दोस्तों? तो मत्स्य पुराण हो गया। तो इसका जो राइट आंसर है वह है दोस्तों ऑप्शन अ। अगला प्रश्न देखते हैं, सांख्य दर्शन के प्रवर्तक हैं। सांख्य दर्शन के प्रवर्तक हैं। ऑप्शन अ दोस्तों कपिल, ब पतंजलि, स गौतम और ऑप्शन द जैमिनी। तो दोस्तों सांख्य दर्शन के जो प्रवर्तक हैं वह है कपिल, ऑप्शन अ। तो इसका जो राइट आंसर है वह हो गया ऑप्शन अ। सांख्य दर्शन के प्रवर्तक कौन हो गए? कपिल हो गए। अगला प्रश्न देखते हैं, महाभारत को अन्य किन नामों से जानते हैं? ऑप्शन अ है दोस्तों जय संहिता, ऑप्शन ब सतशास्त्री संहिता, ऑप्शन स अ तथा ब दोनों और ऑप्शन द इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वह है ऑप्शन स अ तथा ब दोनों। तो महाभारत को जय संहिता के भी नाम से जाना जाता है और सत शास्त्री संहिता के भी नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? तो ऑप्शन अ है दोस्तों मुंडको उपनिषद और ऑप्शन ब ऋग्वेद, ऑप्शन स यजुर्वेद, ऑप्शन द सामवेद। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वह है ऑप्शन अ मुंडको उपनिषद से। तो सत्यमेव जयते जो है मुंडको उपनिषद से लिया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, अस्तोमा सदगमय लिया गया है। तो अस्तोमा सदगमय ऑप्शन अ है दोस्तों सामवेद, ब यजुर्वेद, स ऋग्वेद और ऑप्शन दो अथर्ववेद। तो दोस्तों अस्तोमा सदगमय जो है दोस्तों वह ऋग्वेद से लिया गया है। किससे लिया गया है दोस्तों? ऋग्वेद से। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन स। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, मूल अधिकारों की संख्या है। ऑप्शन अ छः, ऑप्शन ब पाँच, ऑप्शन स चार और ऑप्शन दो सात। तो दोस्तों जो मूल अधिकार है वह कितने हैं दोस्तों? छः। तो इसका जो राइट आंसर है तो मूल अधिकारों की संख्या कितनी हो गई? छः। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन अ।
अगला प्रश्न देखते हैं, मूल कर्तव्यों की संख्या है। ऑप्शन अ ग्यारह, ब तेरह, स बारह और द चौदह। तो दोस्तों जो मूल कर्तव्य होते हैं उनकी संख्या कितनी है? ऑप्शन अ ग्यारह है। मूल कर्तव्यों की संख्या कितनी है दोस्तों? ग्यारह। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, सबसे प्राचीन फसल मानी जाती है। तो सबसे प्राचीन फसल कौन सी मानी जाती है? ऑप्शन अ है दोस्तों जौ, ऑप्शन ब गेहूं, ऑप्शन स अ तथा ब दोनों और ऑप्शन द इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो सबसे प्राचीन फसल है वह है दोस्तों जौ और गेहूं। कौन कौन सी है दोस्तों? सबसे प्राचीन फसल जो मानी जाती है वो जौ और गेहूं मानी जाती है, अर्थात इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन स अ तथा ब दोनों। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, मोहनजोदड़ो का संबंध किस नदी से है? तो मोहनजोदड़ो का संबंध किस नदी से है? ऑप्शन अ है दोस्तों सिंधु नदी और ऑप्शन ब है दोस्तों रावी नदी, ऑप्शन स गंगा और ऑप्शन द यमुना। तो मोहनजोदड़ो का संबंध किस नदी से है? तो दोस्तों सिंधु नदी से है। किस नदी से है दोस्तों? सिंधु नदी से, अर्थात ऑप्शन अ जो है इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, ग्रीष्म ऋतु से संबंधित है। ग्रीष्म ऋतु से संबंधित है। ऑप्शन अ है दोस्तों पंद्रह मार्च से पंद्रह जून, ब बाईस दिसंबर की स्थिति, स अ तथा ब दोनों और ऑप्शन द इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो ग्रीष्म ऋतु है वह पंद्रह मार्च से पंद्रह जून के बीच होती है। कब से कब होती है? तो दोस्तों पंद्रह मार्च से पंद्रह जून तक होती है। तो ग्रीष्म ऋतु का संबंध ऑप्शन अ राइट आंसर पंद्रह मार्च से पंद्रह जून तक। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, मोहनजोदड़ो के उत्खनन करता है। ऑप्शन अ दयाराम साहनी, ऑप्शन ब राखल दास बनर्जी, ऑप्शन स यज्ञदत्त शर्मा और ऑप्शन द रविंद्र सिंह। तो दोस्तों मोहनजोदड़ो के जो उत्खनन करता है वह है राखल दास बनर्जी। कौन है दोस्तों? राखल दास बनर्जी, ऑप्शन ब राइट आंसर। अगला प्रश्न, हड़प्पा सभ्यता का संबंध है। हड़प्पा सभ्यता का संबंध है। ऑप्शन अ है दोस्तों रावी नदी, ब सिंधु नदी, स सतलज नदी और द घाघरा नदी। तो हड़प्पा सभ्यता का जो संबंध है वह किस नदी से है? तो हड़प्पा सभ्यता का जो संबंध है वह रावी नदी से है। किस नदी से है दोस्तों? रावी नदी से। ऑप्शन अ जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता यानी हड़प्पा सभ्यता के उत्खनन करता है। ऑप्शन अ राखल दास बनर्जी, ब दयाराम साहनी और स रंगनाथ राव और ऑप्शन द बी के थापर। तो दोस्तों जो सिंधु नदी घाटी सभ्यता है, सिंधु घाटी सभ्यता यानी हड़प्पा सभ्यता, उसके जो उत्खनन करता है वह है दोस्तों दयाराम साहनी। कौन है दोस्तों? दयाराम साहनी। तो ब इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत की सबसे लंबी नदी है। तो भारत की सबसे लंबी नदी कौन कौन सी है? कौन सी है? तो गंगा नदी, यमुना नदी, गोदावरी नदी या ये सभी। तो दोस्तों भारत की जो सबसे लंबी नदी है वह है दोस्तों गंगा नदी, अर्थात option A is right answer. अगला प्रश्न देखते हैं, किस रेखा के उत्तर में उत्तरी ध्रुव तथा दक्षिणी ध्रुव में दक्षिणी ध्रुव है? तो दोस्तों प्रश्न कह रहा है किस रेखा के उत्तर में उत्तरी ध्रुव तथा दक्षिण में दक्षिणी ध्रुव है? तो ऑप्शन अ है दोस्तों भूमध्य रेखा, ब कर्क रेखा, ऑप्शन स मकर रेखा और ऑप्शन द ये सभी। तो दोस्तों उत्तर में उत्तरी ध्रुव तथा दक्षिण में दक्षिणी ध्रुव जो है भूमध्य रेखा पे है। किस रेखा पे है दोस्तों? भूमध्य रेखा पे। तो इसका अ जो है ऑप्शन सही हो जाएगा। तो ऑप्शन अ जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, किस रेखा के उत्तर में उत्तरी गोलार्ध तथा दक्षिण में दक्षिणी गोलार्ध है? ऑप्शन अ है दोस्तों भूमध्य रेखा, ऑप्शन ब देशांतर रेखा, ऑप्शन स कर्क रेखा और ऑप्शन द मकर रेखा। तो दोस्तों किस रेखा के उत्तर में उत्तरी गोलार्ध तथा दक्षिण में दक्षिणी गोलार्ध है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है दोस्तों ऑप्शन है भूमध्य रेखा। किसमें है दोस्तों? भूमध्य रेखा पे। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रमुख शक्ति के साधन हैं। ऑप्शन अ कोयला, विद्युत, खनिज तेल और ऑप्शन ब लोहा इस्पात, ऑप्शन स वायु एवं जल और ऑप्शन द ये सभी। तो प्यारे दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन द ये सभी। तो जो शक्ति के जो साधन है वो दोस्तों कोयला, विद्युत, खनिज ये सभी जो शक्ति के साधन है साधन है और लोहा इस्पात भी है, वायु एवं जल भी जो है शक्ति के साधन के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्राकृतिक आपदाएं हैं। ऑप्शन अ भूकंप, ब बाढ़, स सूखा और ऑप्शन दो ये सभी। तो दोस्तों जो प्राकृतिक आपदाएं हैं यह सभी हैं, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन द ये सभी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, पछुआ हवाओं की विशेषताएं हैं। ऑप्शन अ ये हवाएं उच्च दाब पेटी से निम्न दाब पेटी की ओर बहती हैं। ऑप्शन ब इसका क्षेत्र दोनों गोलार्ध में 30 अंश से 50 अंश अक्षांशों तक होता है। ऑप्शन स ये हवाएं आवाज करके चलती हैं और ऑप्शन द ये सभी। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन द ये सभी। तो जो दोस्तों जो पछुआ से जो हवाएं चलती हैं यह उच्च दाब पेटी से निम्न दाब पेटी की ओर चलती हैं और इन दोनों का जो गोलार्ध है वह 30 से 50 अक्षांशों के बीच होता है और ये हवा ये जो हवाएं होती हैं वह आवाज़ करते हुए चलती हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, जब पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर अपने अक्ष पर घूमती है तब जो भाग सूर्य के पीछे आता है वहाँ होता है रात दिन, रात दिन, द इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन अ रात। तो दोस्तों जब पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर अपने अक्ष पर घूमती है तो जब भाग सूर्य के पीछे आता है वहाँ पे जो है हमेशा रात होती है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, कांस्य युगीन सैंधव सभ्यता अपने विकसित रूप में प्रकट होती है, कब प्रकट होती है? ऑप्शन अ तेईस सौ ईसा पूर्व, ऑप्शन ब पच्चीस सौ ईसा पूर्व, ऑप्शन स चौबीस सौ ईसा पूर्व और ऑप्शन द सत्ताईस सौ ईसा पूर्व। तो दोस्तों कांस्य युगीन सैंधव सभ्यता जो है अपने विकास से के रूप में कब प्रकट होती है? तो पच्चीस सौ ईसा पूर्व में प्रकट होती है। तो पच्चीस सौ ईसा पूर्व में प्रकट होती है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ब। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, शीत ऋतु से संबंधित है। ऑप्शन अ पंद्रह दिसंबर से पंद्रह मार्च, ऑप्शन ब इक्कीस दिसंबर की स्थिति, ऑप्शन स इक्कीस मार्च से तेईस मार्च की स्थिति, ऑप्शन द ये सभी। तो दोस्तों जो शीत ऋतु होती है वह जो है दोस्तों पंद्रह दिसंबर से पंद्रह मार्च के बीच होती है। कब होती है दोस्तों? पंद्रह दिसंबर से पंद्रह मार्च के बीच जो है शीत ऋतु होती है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन अ। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, मौर्य काल के संस्थापक हैं। ऑप्शन अ चंद्रगुप्त मौर्य, ऑप्शन ब बिंदुसार, ऑप्शन स अशोक और ऑप्शन द कुणाल। तो दोस्तों मौर्य काल के जो संस्थापक हैं वह है चंद्रगुप्त मौर्य। ऑप्शन अ इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसके शासनकाल में हुई? तो ऑप्शन अ है दोस्तों कुमारगुप्त प्रथम, कुमारगुप्त द्वितीय, स्कंदगुप्त और समुद्रगुप्त। तो दोस्तों नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना जो है कुमारगुप्त प्रथम के शासनकाल में हुई थी। किसके शासनकाल में हुई थी दोस्तों? जो कुमारगुप्त प्रथम थे उनके शासनकाल में नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न देखते हैं, उपनिषदों की संख्या है। ऑप्शन अ एक सौ पाँच, ब एक सौ आठ, स एक सौ छः और द एक सौ चार। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वह है ऑप्शन ब एक सौ आठ। उपनिषदों की संख्या कितनी है दोस्तों? एक सौ आठ है। अगला प्रश्न देखते हैं, महाभारत के रचयिता हैं। ऑप्शन अ महर्षि वाल्मीकि, ऑप्शन ब वेद व्यास, ऑप्शन स अ तथा ब दोनों और ऑप्शन द इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो महाभारत के रचयिता हैं वह है वेद व्यास जी। कौन किए थे? वेद व्यास जी महाभारत के रचयिता हैं। तो ऑप्शन ब इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, रामायण के रचयिता हैं ऑप्शन अ महर्षि वाल्मीकि, ब महर्षि व्यास, ऑप्शन स अ तथा ब दोनों और ऑप्शन द इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों रामायण के कौन रचयिता है? तो रामायण के जो रचयिता है वह है महर्षि वाल्मीकि जी हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन अ। अगला प्रश्न देखते हैं, संगीत का संबंध है, संगीत का संबंध है ऑप्शन अ सामवेद, ऑप्शन ब ऋग्वेद, ऑप्शन स यजुर्वेद, ऑप्शन द अथर्ववेद। तो दोस्तों संगीत का जो संबंध है वह है सामवेद से। किससे है दोस्तों? सामवेद से जो है संगीत का संबंध है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन अ। अगला प्रश्न, व्यापारिक हवाएं मिलती हैं 5 अंश से 30 अंश उत्तर दक्षिण, ऑप्शन ब 30 अंश से 40 अंश दक्षिण उत्तर, ऑप्शन स 40 अंश से 50 अंश पूर्व पश्चिम और ऑप्शन द इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वह हो जाएगा ऑप्शन 5 अंश से 30 अंश जो है उत्तर दक्षिण की तरफ जो है व्यापारिक हवाएं मिलती हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर थे ऑप्शन अ पार्श्वनाथ, ऑप्शन ब ऋषभदेव, ऑप्शन स महावीर स्वामी और ऑप्शन द अकबर। तो दोस्तों जो जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर थे वह थे महावीर स्वामी जी। कौन थे दोस्तों? महावीर स्वामी, अर्थात ऑप्शन स राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, जैन धर्म के 24वें तीर्थंकर थे ऑप्शन अ ऋषभदेव, ब पार्श्वनाथ, स महावीर स्वामी और ऑप्शन द गौतम बुद्ध। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वह हो जाएगा ऑप्शन स महावीर स्वामी जी। तो जैन धर्म के जो 24वें तीर्थंकर थे वह थे महावीर स्वामी, ऑप्शन स इज राइट आंसर. अगला प्रश्न, मैकमोहन रेखा का संबंध है भारत और चीन से, भारत और पाकिस्तान से, भारत और अमेरिका से, ऑप्शन द इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो मैकमोहन रेखा का संबंध है वह है दोस्तों ऑप्शन अ भारत और चीन से। किससे है दोस्तों? भारत और चीन से जो है मैकमोहन रेखा का संबंध है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन अ। अगला प्रश्न देखते हैं, सबसे छोटा ग्रह है ऑप्शन अ बुध, ब बृहस्पति, स मंगल और ऑप्शन द शनि। तो दोस्तों जो सबसे छोटा ग्रह है वह है ऑप्शन अ बुध। कौन है दोस्तों? बुध जो है सबसे छोटा ग्रह है। अगला प्रश्न देखते हैं, ठाणे चक्रवात है ऑप्शन अ असम का, ऑप्शन ब भारत का, ऑप्शन स चीन का और ऑप्शन द नेपाल का। तो दोस्तों जो ठाणे चक्रवात है वह जो है भारत का है। किसका है दोस्तों? भारत का है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ब। अगला प्रश्न देखते हैं, हरिकेन चक्रवात संबंधित है। ऑप्शन अ मैक्सिको की खाड़ी से, ब बंगाल की खाड़ी से, स यूएसए से और ऑप्शन द जापान से। तो दोस्तों हरिकेन चक्रवात जो है मैक्सिको की खाड़ी से संबंधित है। किससे संबंधित है दोस्तों? मैक्सिको की खाड़ी से। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन अ मैक्सिको की खाड़ी। अगला प्रश्न, टाइफून चक्रवात कहाँ है? यानी सॉरी दोस्तों कहाँ का है? जापान का, चीन का, फिलीपींस का, द सभी। तो दोस्तों टाइफून चक्रवात जो है वह है दोस्तों जापान का, चीन का और फिलीपींस सभी जगह का, अर्थात इसका जो राइट आंसर है वह हो जाएगा ऑप्शन द सभी। अगला प्रश्न देखते हैं, विली विली चक्रवात कहाँ का है? ऑप्शन अ ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन ब चीन, ऑप्शन स यूएसए और ऑप्शन द जापान। तो दोस्तों विली विली जो चक्रवात है वह ऑस्ट्रेलिया का है। कहाँ का है दोस्तों? ऑस्ट्रेलिया का। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन अ। अगला प्रश्न देखते हैं, जब केंद्र में दाब अधिक होता है तो केंद्र से हवाएं बाहर की ओर निकल चलती हैं, इसे कहते हैं। ऑप्शन अ चक्रवात, ब प्रतिचक्रवात, स भूकंप और द सभी। तो दोस्तों जब केंद्र में दाब अधिक होता है तो जो केंद्र से हवाएं बाहर की ओर चलती हैं उसे हम प्रतिचक्रवात कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? प्रतिचक्रवात। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ब। अगला प्रश्न देखते हैं, चक्रवात की विशेषताएं हैं। ऑप्शन अ यहाँ निम्न दाब का केंद्र होता है, ऑप्शन ब इसमें केंद्र से बाहर की ओर दाब बढ़ जाता है, ऑप्शन स अ तथा ब दोनों और ऑप्शन द इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो चक्रवात की विशेषताएं होती हैं, यहाँ निम्न दाब का केंद्र होता है और इसमें केंद्र से बाहर की ओर दाब बढ़ जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है वह हो जाएगा ऑप्शन स अ तथा ब दोनों। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, चालुक्य वंश यानी कल्याणी का संस्थापक था। ऑप्शन अ जय सिंह, ऑप्शन ब तैलप द्वितीय, ऑप्शन स बिल्हण और ऑप्शन द राजेंद्र। तो चालुक्य वंश का संस्थापक कौन था? तो दोस्तों तैलप द्वितीय था। कौन था दोस्तों? तैलप द्वितीय। इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन बी। अगला प्रश्न देखते हैं, वर्धन वंश के संस्थापक थे। ऑप्शन ए हर्द हर्षवर्धन, ऑप्शन ब अशोक, ऑप्शन स बिंदुसार और ऑप्शन द रजिया। तो वर्धन वंश के जो संस्थापक थे वह है दोस्तों ऑप्शन अ हर्षवर्धन जी। अगला प्रश्न देखते हैं, सांची के स्तूप का निर्माण करवाया। ऑप्शन अ बिंदुसार, ब अशोक, स अकबर और ऑप्शन द महेंद्र। तो सांची के स्तूप का जो निर्माण करवाया वह कौन करवाए? तो ऑप्शन ब अशोक जी करवाए थे। अगला प्रश्न देखते हैं, वेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया? ऑप्शन अ हर्षवर्धन, ब अशोक, स कुणाल और ऑप्शन द बिंदुसार। तो वेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया था दोस्तों? हर्षवर्धन के। किसके शासनकाल में? हर्षवर्धन के शासनकाल में जो है भारत आया। तो ऑप्शन अ जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, इंडिका के लेखक हैं मेघस्थनीज, चंद्रगुप्त मौर्य, स्कंदगुप्त और समुद्रगुप्त। तो दोस्तों इंडिका के जो लेखक हैं वह कौन है? मेघस्थनीज हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन अ। अगला प्रश्न देखते हैं, मेघस्थनीज किसके शासनकाल में भारत आया? ऑप्शन है चंद्रगुप्त मौर्य, ब अकबर, स बाबर और द हुमायूं। तो मेघस्थनीज किसके शासनकाल में भारत आया था? तो ऑप्शन अ चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में आया था। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन अ। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, गुप्त राजवंश किसके लिए प्रसिद्ध, किस लिए प्रसिद्ध था? तो कला एवं स्थापत्य के लिए, साहित्यिक कार्यों का संरक्षण के लिए, राजस्व एवं भूमि कर के लिए, साम्राज्यवाद के लिए। तो गुप्त राजवंश जो है दोस्तों कला एवं स्थापत्य कला के लिए प्रसिद्ध था। अगला प्रश्न है दोस्तों, अजंता की कलाकृतियां किससे संबंधित हैं? ऑप्शन अ हड़प्पा काल से, ऑप्शन ब मौर्य काल से, ऑप्शन स बुद्ध काल से और ऑप्शन द गुप्त काल से। तो अजंता की जो कलाकृतियां हैं वह है दोस्तों गुप्त काल से संबंधित। किससे है दोस्तों? गुप्त काल से। तो ऑप्शन द इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन कब होता है? ऑप्शन अ 21 जून, ब 23 सितंबर, स 21 मार्च और द 22 दिसंबर। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वह है ऑप्शन द 22 दिसंबर को। तो दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन जो है दोस्तों कब होता है? 22 दिसंबर को होता है। अगला प्रश्न, पृथ्वी सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करती है लगभग। ऑप्शन अ तीन सौ पैंसठ दशमलव एक दो दिन में, ऑप्शन ब तीन सौ पैंसठ दशमलव दो पाँच दिन में, ऑप्शन स तीन सौ पैंसठ दशमलव पाँच जीरो दिन में और ऑप्शन स तीन सौ पैंसठ दशमलव एक सात पाँच दिन में। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर है वह हो जाएगा दोस्तों तीन सौ पैंसठ दशमलव दो पाँच दिन में, अर्थात ऑप्शन ब इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्योंकि पृथ्वी सूर्य का जो चक्कर लगाती है वह तीन सौ पैंसठ से ही एक बट्टे चार दिन में लगाती है, अर्थात तीन सौ पैंसठ दिन लगता है और लगभग छः घंटे लगते हैं। इसलिए इसका जो राइट आंसर है वह हो जाएगा ऑप्शन ब तीन सौ पैंसठ दशमलव दो पाँच दिन में। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और वीडियो का अगला पार्ट जल्द ही आएगा। वीडियो देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।